24 जनवरी को hindenburg research ने अपनी एक रिपोर्ट पब्लिश करी और उस रिपोर्ट के पब्लिश होने के बाद इंडियन stock market में तहलका मच गया। ट्यूसडे को इस रिपोर्ट के पब्लिश होते ही adani Group की 46,000 करोड़ की मार्केट वैल्यू वाइप आउट हो गई। यही नहीं, gautam adani ने ट्यूसडे को 5.6 बिलियन डॉलर्स की वेल्थ लूज करी। रिपोर्ट सबमिट हो जाने के बाद अभी तक adani Group की 50 बिलियन डॉलर्स की मार्केट वैल्यू वाइप आउट हो गई। यही नहीं, फ्राइडे को gautam adani ने 20 बिलियन डॉलर्स लूज करे in just 6 hours of trading, जो कि उनकी टोटल फॉर्च्यून का 1/5 है। पर इस रिपोर्ट में ऐसा क्या था कि इस रिपोर्ट के पब्लिश होने के बाद adani कंपनी के शेयर्स इतने ज़्यादा फॉल हुए? तो hindenburg एक इन्वेस्टमेंट रिसर्च फर्म है और एक विसल ब्लोअर ऑर्गेनाइजेशन है। ये फर्म बहुत ज़्यादा ही एक्सटेंसिव रिसर्च करती है किसी कंपनी के ऊपर, और अगर किसी कंपनी में गड़बड़ लगती है तो उस कंपनी के ऊपर नेगेटिव पब्लिसिटी देके उस कंपनी के शेयर्स को शॉर्ट सेल करती है और ऐसे ही प्रॉफिट कमाती है। इस फर्म ने जैसा adani Group के साथ करा है वैसे ये फर्म दूसरी कंपनीज के साथ भी कर चुकी है, जैसे निकोला, लॉर्ड्सटाउन मोटर्स, टेक्नो ग्लास और क्लोवर हेल्थ। 2020 से अभी तक इस फर्म ने 30 कंपनीज के शेयर्स को शॉर्ट सेल करा है, जिसमें टेस्ला भी इंक्लूडेड है। 24 जनवरी को इस फर्म ने adani Group के ऊपर एक रिपोर्ट सबमिट करी जिसका नाम दिया how the world's third richest man is pulling the largest con in corporate history. इस रिपोर्ट में hindenburg research ने क्लेम किया कि कैसे adani Group अपने स्टॉक को मैनिपुलेट कर रहा है और अकाउंटिंग फ्रॉड कर रहा है ओवर the decades. इस रिपोर्ट में यह भी क्लेम किया गया कि adani Group ने बहुत सिग्निफिकेंट डेट ले रखा है। प्रमोटर्स ने अपने शेयर्स को प्लेज करके डेट ले रखा है और जिस स्टॉक प्राइसेस पे शेयर्स को प्लेज कर रखा है वो काफ़ी एक्सट्रीमली हाई है। तो अगर किसी भी सिनेरियो में कंपनी के शेयर प्राइसेस जो है वो फॉल होते हैं तो जो डेट पेमेंट है वो अनसर्टेन हो जाएगा और इससे काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा इंडियन इकोनॉमी में। इस रिपोर्ट में यह भी क्लेम करा गया है कि adani Group के ऊपर 4 गवर्नमेंट फ्रॉड इन्वेस्टिगेशंस भी चल रही थी। यही नहीं, करप्शंस, टैक्स की चोरी होना और मनी लॉन्ड्रिंग के एलिगेशंस भी लगाए गए हैं adani Group के ऊपर। adani Group के ऊपर ये भी एलिगेशंस लगा रखे कि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के फेक डॉक्यूमेंट्स उन्होंने बना रखे, जिनकी वजह से फेक टर्नओवर भी शो हो रहा है। इस रिपोर्ट ने यह भी दावा किया है कि adani Group के जो भी शेयर्स है वो 85% डाउनसाइड है। इसका मतलब यह है कि adani Group के जो शेयर्स के स्टॉक प्राइसेस है वो बहुत ज़्यादा ही हाई वैल्यूएशंस पे ले रखे हैं और इस वजह से adani Group के शेयर्स कभी भी 85% तक फॉल हो सकते हैं। इस रिपोर्ट में यह भी लिखा है कि adani Group की बहुत सारी एंटिटीज की ऑडिट वो फर्म कर रही है जिसमें केवल 4 पार्टनर्स है और 11 एम्प्लॉइज है। तो इतने बड़े-बड़े एंटिटीज की ऑडिट इतनी छोटी-छोटी ऑडिट फर्म्स क्यों कर रही है? adani Group का रिपोर्ट के लिए रिप्लाई आया है कि hindenburg research उनकी कंपनीज के शेयर्स को शॉर्ट सेल करके प्रॉफिट कमाने के लिए adani Group को इतनी नेगेटिव पब्लिसिटी दे रहा है। संडे को adani Group ने 413 पेजेस का रिप्लाई दिया। तो इसके बाद जब मंडे को मार्केट खुला तो मार्केट खुलते ही लोगों ने adani के शेयर्स को काफ़ी ज़्यादा बाय किया, जिसकी वजह से adani के काफ़ी शेयर्स पे अपर सर्किट भी लग गया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।